A beard does not grow on just gurus, it grows on all men.
दाढ़ी सिर्फ़ गुरुओं की ही नहीं उगती, ये सारे आदमियों के चेहरे पर उगती है।
But they are all doing all kinds of funny things with it.
लेकिन ये सारे लोग इसके साथ हर तरह की विचित्र चीज़ें कर रहे हैं।
You must ask them, why are they doing it?
आपको उनसे पूछना चाहिए कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। शरीर का कोई भी अंग बिना किसी मकसद के नहीं बना है।
No body part has come without a purpose, isn't it? For the spleen, there is a purpose.
हर चीज़ के लिए, तिल्ली के लिए भी एक मकसद है।
So nature did not give you anything without a purpose.
तो कुदरत ने आपको बिना मकसद के कोई भी चीज़ नहीं दी है।
If…
अगर आप उनसे पूछें कि वो उसे क्यों काट रहे हैं तो वो नहीं जानते, क्योंकि जब अंग्रेज़ भारत आए, तब हर भारतीय के चेहरे पर दाढ़ी या कम से कम मूछ हुआ करती थी।
if you ask them, why are they removing it, they don't know. Because when the English came to India, every Indian man had a beard or at least a mustache.
आज आप मुंबई की किसी सड़क पर निकल जाएँ, आपको हर कोई मुछमुंडा दिखेगा, क्योंकि वो उन लोगों की नकल करने की कोशिश कर रहे हैं जिन्होंने आकर उन पर राज किया, क्योंकि जो आप पर राज करते हैं वो ताकत का प्रतीक है।
Today you go out on the Mumbai street, everywhere is Muchmunda because they are trying to imitate the people who came and ruled them. Because those who rule you are a symbol of power. If you are on a certain level of sensitivity, then you will know what is the effect and the aspect of everything in your body.
अगर आपकी संवेदनशीलता एक खास स्तर पर है, तब आप जानेंगे कि आपके शरीर में हर चीज़ का क्या असर होता है और उसका क्या पहलू है। आपको लगता है कि ये फैशन है, पर आपको यह भी समझना चाहिए कि आप अपने बालों को अलग अलग तरह से और आकार में सिर्फ़ इसलिए कटवा रहे हैं क्योंकि बालों में दर्द नहीं होता।
You think this is fashion, but you must understand the only reason why you're cutting your hair in various shapes and sizes is because there is no pain.
अगर आपकी नाक में दर्द नहीं होता तो फैशन के नाम पर आप इसे भी अब तक कई तरह के आकारों में कटवा चुके होते।
So if there was no pain in your nose, in the name of fashion, you would have cut into many shapes by now.
दर्द होने के बावजूद भी लोग इसमें दस जगहों पर छेद करा लेते हैं।
Even though there's pain, people are poking it in ten different places today.
अगर आपके पूरे शरीर में कहीं दर्द नहीं होता तो आपने अपनी आंतें बाहर निकाल ली होती और उन्हें इस तरह लेकर घूमते।
Suppose there was no pain in your whole body, you would have taken your intestines out and go like this on the street. Yes. Yes or no? Right now, most human beings
ज़्यादातर इंसान इतने जागरूक नहीं हैं, उनकी बुद्धि इतनी जागरूक नहीं है कि अगर कोई दर्द नहीं हो तो भी वो खुद को बचाकर सुरक्षित रख सकें।
their intelligence it's only pain them in one piece.
बस दर्द की वजह से ही वो साबुत दिखते हैं, वरना उन्होंने खुद को दो टुकड़ों में काट लिया होता और एक हाथ इधर और दूसरा हाथ उधर लेकर घूमते।
They have cut themselves and carry one hand here and one hand there.
वो खुद के साथ हर तरह की बेहुदा चीज़ें करते।
They would all
केवल दर्द ने ही उन्हें बचाकर रखा है, उनकी समझदारी ने नहीं। अगर आपकी बुद्धि और आपकी संवेदनशीलता काम करने लगती है,
If your intelligence begins to function,
तब आपकी चिंता इस बारे में होगी कि आप अपने भीतर कैसे हैं और आप क्या अनुभव करते हैं और आपको ज़्यादा बोध कैसे हो सकता है।
about in yourself,
आपकी चिंता यह नहीं होगी कि आप कैसे दिखते हैं।
your concern how you So, the advantage about
तो इस लुक का फ़ायदा यह है
for
कि अगर मेरे पास दस साल तक भी शीशा ना हो तो भी मैं वैसा ही दिखूँगा।
जो लोग ये सब हटा रहे हैं, एक दिन शीशे के ना होने पर वो बिल्कुल अलग दिखेंगे। और आज का फैशन चाहे जो भी हो।
Have you seen pictures of people
क्या आपने पचास साल या सौ साल पहले के लोगों की तस्वीरें देखी हैं? कोई अपनी मूछें ऐसे काटता था, कोई ऐसे रखता था। आज आप उसे देखते हैं तो वो फनी लगता है, वो आपको कार्टून लगते हैं। और आज का फैशन भी कुछ समय बाद ऐसा ही दिखेगा।
a period of time?
लेकिन पूरी दाढ़ी वाला इंसान हमेशा एक सा ही दिखता है। हजार साल बाद भी वो वैसा ही दिखेगा, क्योंकि कुदरत यही चाहती थी। कुदरत ने कुछ भी बिना मकसद के नहीं दिया। अगर आप ज्यामिति या डिजाइन में यकीन रखते हैं तो डिजाइन ऐसी ही है। मैं सृष्टिकर्ता के डिजाइन को बदलना नहीं चाहता, मैं उसका पूरा फायदा उठाना चाहता हूं।